चाहे कुछ भी हो जाए, हम लोग केविन को बचा कर ही रहेंगे। क्या तुम हमें उस पुराने पैलेस तक ले जा सकते हो? ठीक है बाबा, आप लोग मुझ पे बैठ जाओ। रॉड, चीनू, टीनू और बाबा ड्रैगन पे बैठ जाते हैं।
चीनू, मुझे तो इविल नन की दूसरी दुनिया में जाने में बहुत डर लग रहा है। पता नहीं हम लोग वापस जिंदा लौट कर आएंगे कि नहीं।
Chinu Tinu, तुम लोगों को डरने की कोई जरूरत नहीं है, तुम लोगों को कुछ नहीं होगा। थोड़ी देर में वो लोग उस पुराने पैलेस के पास पहुंच जाते हैं। उस पुराने पैलेस में से अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी।
ये पैलेस तो बहुत खतरनाक है।
हाँ, ये पैलेस बहुत खतरनाक है। इविल नन ने यहाँ पर बहुत सारे लोगों को मार दिया है, इसलिए यहाँ पर उन लोगों की आत्मा भटकती है। ये सुनकर रॉड, चीनू और टीनू बहुत ज्यादा डर जाते हैं। ड्रैगन, अब यहाँ से हमें कहाँ पर जाना होगा? बाबा, इससे आगे का रास्ता तो मुझे भी नहीं पता, वो तो आप लोगों को ही ढूंढना होगा। ठीक है ड्रैगन, अब तुम जा सकते हो। ड्रैगन वहां से चला जाता है। चलो पैलेस के अंदर जाके दूसरी दुनिया तक पहुंचने का रास्ता ढूंढते हैं। रॉड, चीनू, टीनू और बाबा दूसरी दुनिया तक पहुंचने का रास्ता ढूंढने लगे। तभी टीनू को एक शीशा दिखाई देता है।
अरे ये कैसा शीशा है, इसमें तो मैं दिख ही नहीं रहा हूँ।
जैसे ही टीनू शीशे के करीब जाता है, वो शीशा टीनू को अपने अंदर खींचने लगता है।
रॉड, चीनू, बाबा, ये शीशा मुझे अपने अंदर खींच रहा है।
टीनू रुक जाओ। बाबा के आने से पहले ही वो शीशा टीनू को अपने अंदर खींच लेता है। रॉड, चीनू, इस शीशे ने टीनू को अपने अंदर खींच लिया। मुझे लगता है कि यही इविल नन की दूसरी दुनिया तक पहुंचने का रास्ता है। चलो जल्दी इस शीशे के अंदर कूद जाओ।
रॉड, चीनू और बाबा शीशे के अंदर कूद जाते हैं। थोड़ी देर में वो लोग इविल नन की दूसरी दुनिया में पहुंच जाते हैं। टीनू, तुम्हें रोने की कोई जरूरत नहीं है, अब हम लोग आ गए हैं।
रॉड, चीनू, बाबा आपके ऊपर देखो।